वेलकम गाईज आप सभी का स्वागते सभी जीनेम अभियारती बेसी नर्सिंग अभियारती और मेसी नर्सिंग अभियारतियों का दोस्तों यदि आप भी रजिस्टर्ड नर्स हो राजस्तान से या फिर भारत के किसी भी राज्य से कोई सी भी राज्य हो या आपने भी नर् यहां दोस्तों 200 पोस्ट है और वह भी बारास सरकार के तरह आपको जर्मानी में बेजा दार रहे हैं कल हम वीडियो लेकर आये आपके लिए जापान से और आथ जर्मनी से नर्सिंग बढ़ती लेकर आये हैं जिसके फोरम भी आपको शुरूग हो चुके हैं फोरम एकदम फिरी है, आपको ओनलाइन फोरम बलना है, पूरे भारत से यहाँ पर जीनेम केंडिडेड बीएसी नर्सिंग अभियार्ती और एमेसी नर्सिंग अभियार्ती फोरम एपलाई कर सकते हैं, वो भी मेल और पुलूर्श, तीन लाख परती महिना इसमें आपको सेलर मिलेगी, यदि आप दाइस्टर्ड नर्स हो जाते हो जर्मनी के अंदर, शांदर और सुनेरा आउसर और बिल्कुल आसान फरकिर्या है, यह दोस्तों वीडियो उन्ही के लिए है, जो वाकई में चाते है कि उनका जो फ्यूचर है, वो सुद्रे कहना करे डिग्री और तो इसमें सबसे बात ये भी है कि आपको परमने वहाँ पर जो है, रहने के लिए बात ये नहीं होना पड़ेगा, दो सल काम करके आओ, अच्छा खासा पैसा कमा के आओ, और वापस इंडिया में आजो, तो सो मेक्शोर यू वाच दा वीडियो अंटिर एंड आई वील एक क्या क्या सवाल होते हैं, ये देखिए, फिर मैं आपको नीचे लेकर चलूँगा, नोटिफिकेशन की तरफ, पहला सवाल, जर्मनी में पंजीगत नर्स के रूप में काम करने के लिए क्या योग्यता है और आवशकता है होती है, दूसरा, मैं अपनी नर्सिंग योग्यता को जर्मनी में कैसे मान्यता दिला सकता हूं, तीसरा, फूर्ण मानने तका अर्थ क्या है, और आशिक मानने तका अर्थ क्या है, क्या जर्मनी में नर्स के रूप में काम करने के लिए मुझे जर्मन बाशा बोलनी होगी, मैं बारत में जर्मन बाशा की परिक्षा कहा दे सक क्या है मतलब जर्मनी में यदि आप काम करते हो तो वहाँ पर फूचर इसको आपके क्या रहेंगे क्या मुझे जर्मनी में रहने के लिए मकान और आवास भी उपलब्द करवा जाएगा मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरे दौरा जो सेलेक्शन हुआ है तो मुझे सेलरी मिल र पाशा सीखने की जरुत पड़ेगी हुआ पर क्या में एक पंजीकेत नर्स के रूप में इस ताई रूप से जर्मनी में रह सकता हूं क्या मतलब citizenship आप लेना चाहो या लीगल लेजिजेंसी तो उसके बारे में भी आपको इस यूडिय में पूरा बता हुआ वीडियो काफ पाशा से बरोगे अभी और बाद में कहा से बर सकते हो जब यह पोश्ट बर जाएगी पूरा विवरन जर्मन ओफिशियल लेंग्वेज ट्रेनिंग जो आपको पांस करना पड़ेगा इंडिया में उसके बाद यह आप जो है जर्मन जा सकोगे सिंपल है कोई दिक्कत नही इरिया आपको कहा मिलेगा हूँ आप नोकरी कैसे कहा मिलेगी डिपोशिटिव फीस आपको यहां पर जमा करानी पड़ेगी दोस्तों 30,000 रुपे ओनली फोर 30,000 रुपे आपको जमा कराना है इंडिया में बारत सरकार के जो मंत्राले जो बोड है जो संस्तान है एन एस डी जो कि अपनी बारत की एक मात्र संसान है जिसका मूल उद्देशी कोशल विकास करना है और जो बेरजगार अभ्यारती होते है जो लोग बाग होते है उनको यह अन्य दोस्तों में काम के लिए बेशते है ठीक है तो आज की इस वीडियों में दोस्तों बात करेंगे अपन न 30,000,000 रुपे परिति महीन आपकी सेलरी रहेगी तो मैं करता हूं वीडियो को शुरू सबसे पहले शुरू आत में एक इचीच आप से बोलना चाहिँआ कि इतनी मेनत आपके लिए करते हैं तो कम से कम दोस्तों यह जो चैनल है इसको यहां पर सब्सक्राइब कर देना एक स सपोर्ट आपके लिए कि आप बेरजगार हो तो आपको 100% नोकरी मिलेगी और आप ही सपोर्ट आपको मेंटली रूसे मिलने वाला है ठीक है तो यह चीज़े है सब्सक्राइब जरूर किजी अब आपन वीडियो की शुरूआत कर लेते हैं अब यह देखिए यहां पर इन् नर्सिंग कर रखी है तो वो दोने ही अप्लाइ कर सकते हैं लेकिन जन्रन्रल नर्सिंग वालों से इन्होंने एक साल का एकस्पिरेंस वाले पर जा सकते हैं चलिए दूसरे बात करेंगे आपको जो है कहा पर प्लेश्ड किया जाएगा वहां के होस्पिटल में यह होते हैं वहापर रहेगी कुछ सभी चीज़े मैं आपको इस यूडियो में बताने जा रहा हूं ठीक है तो इसमें देखिए परफॉर्मिंग फिजिकल एग्जामेशन ओन पेशेंट एंड एवलुएटसिंग दा रिजल्ट मतलब आपको मरीजों की जो है परफॉर्मेंस के लिए वापर जो भी कार्रे होते हैं नर्सिंग के वह करने पड़ेंगे आपको उनकी इंजर्ड सीख पेशेंट के लिए प्र कि आप जो है यहां पर फॉर्म कैसे बरोगा यह देखिए यह वेबसाइट है एंजडिसी की ओके और यह देखिए यहां पर यह किलिक करना है यह जर्मनी की विकेंसी है डाइसों पोस्ट आपनिंग की है यहां पर एक साल का मांगा है 31,200 यूरो मतलब इसको इंडियन में क निकली है जो एंडियन गोर्मेंट ने विकेंसी निकाली है जर्मनी के लिए वो डाइसों पोस्ट है और आपको मिनीमम जो अनुबाव होना चाहिए जीनम वाले के पास में एक साल का बीएसी नर्सिंग हो या फिर जीनम हो एज लिमिट आपकी 40 साल से जो है यहां पर ज्य आपको जर्मन लेगमेंज यहां पर सीखनी पड़ेगी बीटू लेवल आपको यहां पर पास करना पड़ेगा अब वो कैसे करना पड़ेगा वो मैं आपको बता दू आप पहले एनस जीसी की वेबसाइट पर जाना मैं अभी बताओं आपको वीडियो के इन में वहां पर अब मान लेजिए आपने फोरम फिल कर दिया फिल करने के बाद में आपके पास कोल आएगा तो आपको अपने कुछ डोकुमेंट एनस डिसी कारेले में यह पर जमा कराने होंगे उसके बाद में आपको 30,000 डिपोजिट कराने होंगे मैं आपको बताओंगा अभी नीचे 30, फिर आपके ट्रेनिंग होगी 8-9 मेने की उसमें आपको जर्मन लेग्वज सिखाई जाएगी दोस्तों और फिर एक एक एक्जाम लगेगा आपका उसमें आपका B2 लेवल आपको इसमें लाने होंगे पास करना होगा यदि वो एक्जाम आपने पास कर लिए तो भाईया फ्लाय टू जर्मनी ये देखिए जर्मनी के लिए उडान बरे और जर्मनी में अपना अद्वत नर्सिंग करियर शुरू करे फ्लाय टू जर्मनी एंड बिगिन ये और वंडर्फुल नर्सिंग करियर इन जर्मनी खुल मिला के बात ये जर्मन लेग्वज आपको बस यहा आपको मिलने वाली है शुरू में यदि आप रेजिस्टर नर्स हो जाते हो तो लगबक सब्सक्राइब तीन लाग के करीम आपकी सेलरी जाएगी जो कि आप निकाल सकते हो गूगल पर जाकर कर ले ना आप आठ गंटे ही सिर्फ आपको डूटी करनी है रोजना ओवर टाइम आपको यहां पर मिलेगा यदि आप काम करते हो तो ओके और वरकिंग डे आपके कह रहेंगे पूरे सत्ता में सी पास दिन काम करना है दो साल के लिए विगंसी रहने वाली है कॉंटेक्ट पिरियाट जोब लोकेशन आपके जर्मनी देश में जाना पड़ागा आपको इंटर्व्यू आपका ओफलाइन और ओंलाइन दोनों हो सकता है इंडिया में और जर्मनी में यानिव बेनिफिट यानि तीस दिन में आपको यहां पर एक महीने में यहां पर पास हो जाएगा जो की पूरी प् का इस अंसता है ऑब इसमें देखिये इसमें इन्होंने बता वाले में और लिए उप मिलने वाला से आपको आफ होगाना रहाट-स होगा आपा дома को Siya यहांने एकली मिला के बाद यह 30,000 रुपए आपको इंडियन जो है यहां पर चार्ड करेंगे यह लोग सेग्रूटी डिपोसिट रहेगी आपकी ओके और यह जो है जर्मनी में पर चेश्ट पास कर लोगे इंडिया में फिर आपकी जो है वापस मिल दाईगे यह लुट करना क्या है पहले पूरे डिटेल से देख लिजे अब इसमें और भी बेनिफिट आपको मिलने वाला है जर्मनी बहुत अच्छा देश मैं आपको बता दूँ काफी फास्ट होती है हर साल में एक मेनी की आपको लिव मिल जाती है महाँ पर आप जो है रेडी सिटी जन सिब भी ले सकते हो गर बसा सकते हो उसके बाद आपको बच्चे की शिक्षा विक्षा सब फ्री है यह देखिए जब आप जोब करने जाओगे तो अन एंप्लाइम आपको मिलेगा यूरॉपीन जो कंट्रिस है उसके नधिक सभी जितने भी यूरॉपीन कंट्रिस हैं वहाँ पर आपको वीजा फ्री प्रेवल मिलने वाला है मतलब कोई से भी देश में जा सकते हो यादि आपके वीपास वीजा नहीं हो तो तब भी यह आप जर्मनी में का यहां पर आप सभी फिरी होते हैं जर्मन के होस्पिटल है दोस्तों वह काफी हाई क्वालिटी के होस्पिटल होते हैं जिसमें एडवांस मेंडिकल टेक्नोलोजी काम यह करती है वरक लाइफ बेलेंस आपको करना पड़ेगा कल्चर डाइवर्शिटी आपको थोड़ी बहु आपको यहां पर होना पड़ेगा जर्मनी के लिए तो यह चीज़े हैं आपको क्या क्या सुविदा मिलने वाली है जर्मन रेफ्रेंस बुक है मोक एक्जामिनेशन कोचिंग है फिरी एटनल एसेस्मेंट और लेवल है यह सभी नॉर्मल चीज़े इन सभी को छोड़िए मै आपको काम करना पड़ेगा तो देखिए प्लेश्मेंट इन जर्मनी जर्मनी विल बी डेटर्माइंड बेस्ट ओन इच केंडिडेट्स क्वालिफिकेशन एक्स्पेंस एंड प्रोफिशेंसी मेडिकल सर्जिकल वाड़ में आपको डूटी मिल सकती है ऑपरेटिंग यहां पर आपको जोइनिंग मिलेगी ऐसा नहीं है कि आपको किसी भी गर में बेज दिया यहां पर केयर करने के लिए केयर की पोस्ट के लिए जो कि मैंने कल वीडियो बनाई थी जापान के लिए ओके एसक्विलेशन देख लिजे इसमें आपको जर्मन वीजा प्रोसेसिं होने वाले है मैं पूरा कोशिश करूंगा दास्तों इस वीडियो में आपको समझाने की फिर भी कोई दिक्कत आती है आपको सवाल हो तो आप कमेंट करना कोई बेरोजगार अभी आर्ति जो रियल में जाना चाहता हो तो वह जरूर जो है कमेंट करें या फिर मैं आपको ए सीवी यहने रिजूम सब्मिट करना है और जो इंटर्वी रहेगा शुरू का प्रेलिमिनेरी उसको यहां पर जोइन करना है अटेंड करना है उसके बाद में आपको कंडिशनल ओफिशल लेटर आ जाएगा यदि उनको लगता है कि आप योगिये हो उसके बाद में आपको ज सब्सक्राइब करना पड़ेगा यह देखिए एट लेवल बीटू गेट इंटर्वीट बाई यह वर फ्यूचर एंप्लोई एंड रिसीव एंप्लोईमेंट ऑफर पास बीटू आल फॉर मोडूल्स यहां आपको लिसनिंग स्पिकिंग रिडाइटिंग और रीडिंग इन सब्सक्राइब काफी अलग होते हैं लेकिन जो जर्मन लेंग मेंसे वह इंग्लिश की तरह ही है तो आपको मेरे ख्याल से काफ यहां पर कोई प्रिब्लम नहीं आने वाली डिसीव और ओर जर्मनी में आपको अपने सभी डोकुमेंट्स और सभी जो वीजा सम्मेशन होते ह आपको पूरी करनी पड़ेगी फ्लायटू जर्मनी एंग वन्डर्फूल नर्सिंग केरियर इन जर्मनी ओके अब यह देखिए कुछ यह कूशन सोते हैं जो नर्सिंग स्टाफ होते हैं उनके होते हैं तो यह मेरे ख्याल से 25 फैज में यह पैस दूसरा पैज इस्का पीड करेंब देखने जर्मन का फिलेग जर्मनी का यह जंड़ा है जिसको ना इस वीडियो का मैंने जर्मन फिलेग युबेंडियो बनाए बढं़ेल और यह देखिए जर्मन की लेंग्विज यहां पर किस तरह से क्या कुछ लिता है जो इंदियन में बारत में family को family बोलते हैं तो यहां पर जर्मनी में family ईल आई इस तरह से बोलते हैं father उदन वेटर mother तो उसको और वोलते हैं matter ना grandfather तो ग्रोव ने तो यह आपको वोकलिवरी सीख जाते हो तो एजिली आप यहां पर जर्मान लेंग्वेश सीख जाओं गए उसी तरह जिस तरह से आपने इंग्लिश सीखी जिस तरह से आपने हिंदी सीखी तो सिंपल है मेरे ख्याल से जर्मनी का फिलेगे अब चल चलते हैं उसकी तरफ यह देखें जर्मनी में काम करने वाले इच्छ रखने वाले पंजीकरत नर्स के लिए कुछ पूचे जाने वाले प्रेशन में आपको बता देता हूं ध्यान से देखना वीडियो को जर्मनी में पं कर सकते हो एक सेकंट यह रहा मैंने एंग्लिश की सब हैं नीमें कर लिए पीधियर में यह देखिए हैं जर्मनी में आप श्रीष्ट कैसे बन सकते हो तो दो तरह से बन सकते हो पहला पहला fully recognized और दूसरा partially याने fully याने आप completely रूप से वही की citizenship लेना चाते हो या हमेशा के लिए आप यहां से मन बना के गए इंडिया से कि यार मेरे को तो जर्मनी में ही बसना है वही सेटल होना है तो आप fully recognized तरीके से जा सकते हो दूसरा यदि आप चाते हो कि दो साल की विकेंसी है या कोई और विकेंसी निकलती रहती है दोस्तों तो उस विकेंसी के साब से आप कुछ समय के लिए जाना चाते हो जर्मनी तो पार्शली रिकोगनाइज्ट में आपकी जो हैं होगे वह जर्मनी में तो उस विस्पिटल में कितनी आऊशकता है कितने शब्दों की कितना बोल चाल की कितनी बाचित करने की उतना तरीक आपको सिखाए जाएगा ठीक है तो दो तरीके से आप जा सकते हो मेरे खियाल से काफी सारे स्टूड रही होगी चीज़े तो उनको ना यह पीडिएफ आपको यहां से मिल जाएगा यह हमारा टेलिग्राम गुरूप है सलीश नर्सिंग एकनीवी टेलिग्राम पर जाईए यह पिर वर्टसप पर चले जाएए यह मैंने डाल दिया काफी सारे लोग बोल रहोते सरा आपने जापान का नियों डाला यह देख देख लेजिए आपके कुछ मन में हो तो आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे उसके बाद फिर आपन चलेंगे फोरम बरेंगे अपन लाइव मैं किस तरह से आप फोरम बरोगी है ना और लास्ट में तो फिर मस्त चीज आपको बताने वाला हूं तो जर्मनी में पंज जिगरन होना और शके आपके नर्सिंग काउंसिलिंग में है ना दूसरा देखिए नर्सिंग योग्यतों को जर्मनी में केसे माननेता देला सकते हैं तो अपने मूल यह उसाइक जो भी डोकुमेंट से सेख्षिक दस्तावज व्यक्तिकर दस्तावज और जो भी आपके कार त्यार करनी है और उसको ले जाकर वापस आपको फिर बोलता हूं अभी वीडियो के आपको बता दूंगा तो इसमें देखिए आगे इसमें आपको जमा करने के लिए आवशक मूल दस्तावज की सोची परदान करेंगे यह आपके सभी डोकुमेंट्स को आपको जर्मन बा जो है इसकी कोपी लगानी पड़ेगी और यह सभी डोकुमेंट्स जर्मनी में जहां आपकी रहेगी जिस होस्पिटल में या जिस डिपार्टमेंट में वहां पर यह पूचा देंगे फिर आपका जो है आपकी ट्रेनिंग शुरू हो जाएगी उसके बाद में आपका और आचीक मानने तेखा क्या अठ्विट न अपका बताया था ना फूली रेकोगनाशड और और यह पार्षेली रोगनाशड तो यह वही हैं यहें फुली रिकोगनाशड और यहें पार्षेली रिकोगनाईजड तो आशृध को आपकी जर्मनी पहुसते ही तुरंत पंज चाथे मैंबस मांदेता लेकर य के जिदि जर्मनी जाते हो तो आपको राइस्टरर्स के रूप में काम करना होगा और अन्षिग मांदेता यदि आप चाहते हो कि आप थोड़ी बहुत ज्यादा डीफिकल्टी आप पूरी तरह से विद पोशी थे और अमिदवार सोमार से शुकुरुआ परती दीन आठ गंटे के आपको यहांपको यहांपको काम करना होगा और जो भी आपको डिपार्टमन दिये जाएंगे क्या जर्मानी में रूप में काम करने के लिए मुझजे जर्मन बाशा बोलने होगी तो हाँ भया अभिया आर्थी को जर्मन बाशा प्रिक्षा के लिए बी- टू इस तरह का प्रकिंशनल पूडा करना होगा जिसका नाम है GOETHE एक तो यह एक दूसरा OHD एक्जाम होता है TELC एक्जाम होता है जो कि आपको इंडिया में इसकी प्रेपरेशन करवा देगी गवर्मेंट जैसे मानना था प्राप्त प्रिक्षा केंद्रों में से किसी एक से जर्मन बाशा प्रमान पत्र प्राप्त करके सभ होगा पंड़ना लिखना और बोलना इस सभी 4 मोडल में आपको जर्मन आने चीगें घजर्मनी में एक पन्जीगर्त नर्स का O30 thats क्या है तो जर्मनी में उसके बाद मिलेंगे तीन एजार से चोटीस सो मतलब तीन साड़ेत तीन लाख रुपे मानने था प्राप तौली को और जो असिस्टंट नर्स से उनको मिलेगी हैं पर डाही लाख रुपे सेल ली तो काफी अच्छी सेलरी रहां पर रहने वाली है आगे देखिए क्या जर्मनी में नर्स के रूप जर्मनि में से क्याको आगे सकती है इसकी बन सकती है इसके लागवा जनवनी में सब्सक्राइब करना चाहिए क्या मुझे जर्मनी में आवास उपलब्द करवा जाएगा मकान हाँ जर्मनी पहुसते ही सबसे पहले आपको एक सुष्जित आवास की व्यवस्ता कर दी जाएगी हालंकि मासिक किराया और जो भी चीजे होगी वह आपको अपने मासिक वेतन में से देना होगा उसका अलग से आपको यहां पर मिल देगा सेलरी में मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरे जो सेलक्षन किया है जिस डिपार्टमेंट ने वह मुझे वेतन लाब और दिकार दे रहा है या नहीं दे रहा है तो बीटू जर्मन बाश्या आपको यहां पर पांस करन सब्सक्राइब करते कि पूर्टि वहीं मतलब यह है कि जर्मन में जर्मनी में जाकर आपको एक एक्ग्जाम देना होता है वह एक्ग्जाम यह जणके कोई की एक्जाम देता है और वो पास नहीं कर पता है तो वह असिस्टेंट नर्स के रूप में काम करता है डायलाक्स रूपे इधर मिलेगी तीन लाख साथ से उपर इसे लिए नर्स को मिलेगी समझ रहे होंगे आप बात में क्या कहना चारूं ऐसा क्यों है कि मान्याता केवल नि परिवार के पूर मिलन विजा की प्रक्रिया शूरू कर सकते हो आम तोर पर अपने परिवार को परिवारिक पून मिलन विजा के लिए जर्मनी लाने के लिए चmpIt छे मेहने से एक साल तक का समय लगता है मतलब आपको मेंशे मैदे तुम आपर काम करना ही होग़ा उसके बाद आप अपने फैमली को जर्मनी ले जा सकते हैं वहाप पर सिह सकते हो इसके अलावा सवाल आपके है कि क्या मेरे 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 जीवन सती। मेरे पार्ऴण अबतर करने के आवश्क्रता को बच्चों को जमने और आपके बच्चे को छूट है तो आप जो है वहाँ पर जा सकते हो easily देखे क्या मैं एक पंजीगत नर्स के रूप में इस्ताई रूप से जर्मानी में बस सकते हूं हाँ आप पंजीगत नर्स के रूप में वहां की citizenship ले सकते हूं कि मैं जर्मनी की ही आप जिंदगी बार रहना चाहते हूं तो यह देखे क्या है कि आप कुछ आउशकताओं को पूरा करने के बाद में जर्मन में इस्ताई निवास के लिए आउधन करने के लिए योग्य हो सकते हो यह मतलब से यह पांस साल की आउधन करना परता है उसके बाद आपको मांई से मिल जाती है परमाने टली क्या जर्मनी में नागरिकता प्राप्त करना संब्मव हैं हाँ 153 के रूप में आप कुछ आउशकताओं को पूरा करने के बाद जर्मन नागरिकता के लिए आउधन करने के योग हो सकते हो जैसे कि देश में पास साल की आउधी के लिए रहना और जर्मन संभाद में एक एक करना का प्रदर्शन करना ठीक है यह चीज हो गई अब इसम और आपको दी गई है इसका एड्रेस भी देख लीजें कोशल भवन न्यूमोती बाग निऊ दिलिग और यहां से आपको यह पर एपलाइफ पर के लिक करना है यहां से आप हैं यह डाउनड़ कर सकते हो वाले सेलरी दी गई है जर्मनी की व्तिशिए या है रइइस्टेर और जब आप नलीक करूगे तो इनक यह को noon अपको सामने इस तरह का यह कुलने वाला है एक लाएक को इस पर हमार भी जैसे करोगे तो आपके था लाइना आपको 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 नाम आपका राज्य आपका जीला आपने एजूकेशन में ठीक है अब इस पेशिलाइजेशन मतलब जिन लोगा ने जीने में जिन लोगा ने बीसे नर्सिंग यह यह यहां पर आपको किलिक करना पड़ागा यहां पर आप दियर के निशार पर किलिए करो तो सभी लिश्ट खुल जाएगी आपकी देखे पी डिशिबलेटी परसे इसको आपको रिजिम को अप्लोड करना है कहां पर यहां पर यहां पर यहां पर आपको अपना जेंडर सेलेट कर लेना है कि मेल फीमेल जो भी हो आप ठीक है और इसके बाद में आपको यहां पर सम्मिट कर देना है तो आपका फोरम बरने में आ जाएगा उसके बाद क्या और उसके बाद होगा कि आपके पास कोल कर देंगे आपके पास mail कर देंगे mail करने के बाद में आपको कुछ बूपने समय जमा कराने होंगे जमा करने के बाद में आपका एक interview NHDC वाले या Indian लेगी और उसके बाद यदि उनको लगता हो कि आप योगी हो जाने के लिए तो आप से यहां पर 30,000 रुपे लेकर आपको पॉर्स शुरू करा देगी जर्मन लेंग्वेज के बारे में और उसके बाद में आपको नौ मैंने बाद एक टेस्ट होगा उसमें आप पास कर उसकता करना पड़ेंगा जिसमें 3what कहं माने लगतर हो जैखेंस नहीं बाद आप एक जो अमिलले लगत नंने कि अपके अच्छी और चीज लाया हूं कि एस सलीष कंसल्टेंसी सर्विसेज याने सलीष नर्सिंग एकनवी फ्लाइट टू जर्मनी मतलब यह है कि यह सर्विस हमने काफी टाइम से शुरू कर रखी है यह इस विकेंसी के लिए करियर से यहां करना है कि यह नहीं करना है जिसे मतलब इसमें क्या है आपको हमारे धूडे जीएगा सबसे पहले आप जुनना चाहते हो तो 915 457 यह मुबाइल नंबर दिये गए इस पर वाटसप पर आप अपको फोरम डिखा देता हूं और लाइन किस तरह से बनना है यह देखिए अब आप पहले हम आपको एक लिंक देंगे टेलीग्राम पर वट्सप पर उस पर किलिक करोगे तो आप सीधा यहां पोच्छोगे ना अच्भण-, बिभंश्प लिंट्रीटी यहां ऍट्रनाइशनल जोभ यहां तो दोनों पर किलिक करोगेए तो यह देखिए क्किलिक करोगे यह ओपन हो गया यह देखिए यहां पर आपके सामने पूरा खुल गया है तो यहां पर आप डाउलोड कर सकते हो नीचे से यह PDF नोटिफिकेशन और यहां से आप जो है apply कर सकते हो करोगे तो apply करने के बाद में वही प्रोसीजर आपके सामने आएगी जो मैंने आपको बताई अभी वीडियो में नीचे करने के बाद में आपके सामने इस तरह का portion खुलेगा मैंने जो कि आपको पहले बता चुका हूं तो यह चीज़ है थी दोस्तों जब जर्मन लेंग में मैंने आपको सभी कुछ बता दिया आपके questions बताए और काफी अच्छी वेकेंसी है I think मेरे साबसे जिन अभियारतों का मन है या जो जाना ही चाता हूँ जो बेरुज़गार हो जिसको पेसो की काफी जरू होते तो उनके लिए वेकेंसी रहने वाली है जर्मन नर्सिंग बर्ती फोरम शुरू हो चुके है रनिंग में है 500 पोस्ट है तीन लाक के करीवां पर सेरली मिल लेगी दो साल के लिए वे रहेंगे औरुका एकट्रो लगेगा तो आपको एक्षर को हो जाते हो तो आपको तो आपको काम करना पढ़ेगा तो यह चीजा कोई सवाल ना कमने करना अभी यह dwelt Monate झाल